दोस्तो स्वागत है आपका टेक्निकल अस्त्र में दोस्तो इस वीडियो में हम आपको भारतिय वग्यानिकों के द्वारा नए गरह की खोज के बार में बता रहे हैं भारतिय वग्यानिकों ने शनी जितने बड़े एक गरह की खोज की है एहमदबाद इस्तेद फिजिकल रिसर्च लेबरटरी यानि की पी आरेल के वग्यानिकों ने ये खोज स्वधेशी तकनीक से बने पी आरेल एडवांस रेडियल वेलुसिटी उब इसकाई सर्च यानि की पारस के मदद से की है इससे पहले नासा के अंतरिक्ष्यान कैपलर टू ने इस ग्रह से संबंदित कुछ जानकारियां तो भीजी थी लेकिन इस नए ग्रह की पुस्टी नहीं हो वाई थी इसके बाद पारस स्पेक्टोग्राफ के जरीए भारतिय वेग्यानिकों ने ग्रह के आकार का आगलन किया था इस दौरान उन्हें ग्रह के 60-70% हिस्से पर बर्फ, सिलिकेट और लोहे जैसे ततों का पता चला इस खोज के बाद भारत सितारों के आसपास के ग्रह खोजने वाले देशों की सूजी में भी शामिल हो गया है इसरों ने अपनी वेबसाइट पर इस खोज के बारे में भी बताया है इसरों ने पोस्ट में इस ग्रह को पिर्थिवी के आकार से 27 गुना बढ़ा बताया है वहीं इसका अर्धव्यास यानि कितरज्या पिर्थिवी के अर्धव्यास से 6 गुना बढ़ा है सूरज जैसे सितारे के इर्दगिर्द चक्का लगाता ये ग्रह पिर्थिवी से 600 परकाश वर्ष की दूरी पर है इस्तरों के मताबित ग्रह के सूरज का नाम एपिक या फिर के टू-236 बताया है वहीं ग्रह को एपिक 1B या फिर के टू-236 भी नाम दिया गया है दोस्तों आपका बतात है कि ये ग्रह अपने सितारे के काफी नजदीक है इसलिए इसकी सता का तापमान करीवन 600 डिग्री सेलसेस पाया गया है इसकी वज़ा है कि इसका अपने सूरज से काफी नजदीक होना इसरों के मताबिक या पिठिवी से सूरज की दूरी के मुकाबले अपने सूरज से साथ गुना नजदीक है इस वज़े से यहां जीवन तो नहीं हो सकता पर वेग्यानिकों का कहना इस ग्रह की खोज के बाद ऐसे और ग्रहों के बारे में जानने की मदद मिलेगी जो अपने सूरज से काफी नजदीक है तो दोस्तो इस रोग के लिए तो एक लाइक बनता है और अब हमारा देश उन चुनिंदा देशों में शामिल हो किया है जो अभी तक अंतरिश के बाहर गलाओं को खोजते हैं दोस्तो यदि आपको जानकरी अच्छे लगए तो जरूर वीडियो को लाइक करें शेयर करें साथी दोस्तो यदि आपका वीडियो समदित कोई प्रश्ण या आपका कोई जवाब है या कोई सवाल है जरूर हमें कमेंट वस्क लिक के बताए साथी दोस्तो चैनल को सब्सक करें और बैल आइकन दबाएं और हमारे वीडियो की लेटेस्ट जानकारी पाएं